हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल SVNEduZone में। दोस्तों आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं वसा यानी कि फैट्स, जिसे हम लिपिड्स भी कहते हैं। इसके दोस्तों टोटल हम 40 क्वेश्चन को अपने इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले दोस्तों आपको बताते हैं तो ये सारे क्वेश्चन दोस्तों आपके जो है एग्जाम्स में, चाहे वो DSSSB हो, UGC NETs हो या फिर आपके PGT, TGT, LT grades, इन सब में आए हुए क्वेश्चन है। कुछ क्वेश्चन तो ऐसे हैं जो दोस्तों आपके रिपीट हुए हैं, तो मैं आपसे ये कहूँगी कि ये सारे क्वेश्चन आपके पॉइंट और एग्जाम के पॉइंट से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इनको इस वीडियो को आप पूरा देखिए। अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आने वाली जितनी वीडियोस है उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते वीडियो को हम। वीडियो का जो पहला प्रश्न है दोस्तों वो आपका है, निम्नलिखित वसा में से कौन सी अल्प एवं माध्यम वसीय अम्लों की श्रृंखला में समृद्ध है? मक्खन, मूंगफली का तेल, बादाम या कृत्रिम मक्खन। तो दोस्तों जो इसका सही आंसर होगा, यहाँ पर आपसे जो पूछा गया वह कौन सा वसा है जो आपके अल्प एवं माध्यम वसीय अम्लों की श्रृंखला में समृद्ध है। तो मक्खन आपका जो है ऐसा वसा है जो आपके इसमें अल्प एवं माध्यम वसीय अम्लों की श्रृंखला में जो है क्या है, समृद्ध। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, option number A is a correct answer. Next question हमारा है, वह लिपिड जिसमें जलभीर और जलप्रेमी समूह दोनों होते हैं, बहुअनुभूतिक, समयानुभूतिक, उभय अनुभूतिक या फिर विषम अनुभूतिक। तो दोस्तों आपका जो विषम अनुभूतिक होता है, जिसे हम हेट्रोफैटिक्स भी बोलते हैं, तो ये जो होता है आपका क्या होता है, वह लिपिड्स होता है जो कि आपका जलभीर या फिर और जलप्रेमी दोनों से क्या होता है, दोनों ही इसमें पाए जाते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number D is a correct answer, जो कि आपका ये दोस्तों DSSSB में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, स्टेरॉयड में एक चक्रवलय होता है जो डैश कहलाता है, साइक्लोपेटेनो पर हाइड्रोफिनेथ्रीन, और दूसरा ऑप्शन आपका दिया गया है पेटनो पर हाइड्रोफिनेथ्रीन या फिर साइक्लो पर हाइड्रोफिनेथ्रीन्स या फिर फिनेथ्रीन्स। तो ऑप्शन इसका जो सही आंसर होगा वो आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, पेटनो पर हाइड्रोफिनेथ्रीन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, इसका ऑप्शन जो है आपका करेक्ट क्या है, ऑप्शन नंबर बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दोस्तों है आपका कूट वाला है। पहले हम क्वेश्चंस को पढ़ेंगे और फिर उसके कूट से इसको जो है मैच करेंगे। पहला जो क्वेश्चन जो आपका दिया गया वो क्या है, वसा और शोषण की अवस्थाओं को क्रम से व्यवस्थित करें, पायसीकरण, स्टीकरण या म्यूकोसेल लेना या फिर काइलो माइक्रोन बनाना, यानी कि यहाँ पर आपको काइलो माइक्रोन फर्मेंटेशन की बात की गई है। तो अब हम इसको जो है जो है सीरीज से जो है व्यवस्थित कर लेते हैं क्रम के अनुसार। तो पहला जो आपका क्रम के व्यवस्थित होगा वो आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर पायसीकरण हो जाएगा। फिर दूसरा आपका हो जाएगा एस्ट्रीकरण, फिर आपका म्यूकोसेल लेना होगा, फिर उसके बाद आपका काइलोमाइक्रोन बन, बनना होगा। तो यहाँ पर जो वो ऑप्शन आपका मैच कर रहा है उसके अकॉर्डिंग वो ऑप्शन हम देख लेते हैं कूट में कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो इससे मैच कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है आपका वो क्या है, इससे मैच कर रहा है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, option number A is the correct answer. Next question हमारा, निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन आवश्यक वसामय अम्ल का स्रोत नहीं है? रुई के बीज का तेल, नारियल, सोयाबीन, सूरजमुखी। तो यहाँ पर आपको ये बताना है इनमें से कौन सा जो है वसा है जो आपके आवश्यक वसा जो है नहीं होता है, उसका स्रोत नहीं है। तो जो दिए गए ऑप्शन है उसमें आपका नारियल हो गया, सो, सोयाबीन हो गया और सूरजमुखी, ये सारे जो तीनों ऑप्शन दिए गए हैं आपके आवश्यक वसा में अम्ल के अंतर्गत आने वाला स्रोत है, बल्कि जबकि आपका जो है रुई के बीज का तेल जो है वो इसके अंतर्गत नहीं आएगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पर आपको नहीं बताना है कौन सा नहीं है, तो हो जाएगा रुई के बीज का तेल। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न वसा में से कौन सा स्वास्थ्य वसा माना जाता है? आप पहले ऑप्शन देखते हैं, पशु का वसा, ट्रांस वसा, संतृप्त वसा, असंतृप्त वसा। तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा स्वस्थ वसा माना जाता है। तो आपका जो असंतृप्त वसा था दोस्तों उसको हम क्या मानते हैं, हेल्थ वाइज जो है एक क्या कहते हैं, मतलब हेल्थी Fat मानते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका, अनसैचुरेटेड Fat यानी कि असंतृप्त वसा। ऑप्शन नंबर डी क्या है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, शाकाहारी आहार में समानता कमी होती है संतृप्त वसीय अम्ल की, रेशे की, असंतृप्त वसीय अम्ल की या फिर विटामिन सी की। तो जो शाकाहारी फूड्स होते हैं दोस्तों उसमें जो है आपका क्या आता है, संतृप्त वसीय अम्ल की जो होती है क्या होती है, कमी होती है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, option number A is a correct answer. Next question देखते हैं हमारा क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, शिशु के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण आवश्यक वसीय अम्ल है लिनोलिक अम्ल, लिनोलेइक अम्ल या फिर आर्किडोनिक्स अम्ल या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो शिशु के लिए जो सर्वाधिक उत्तम वसीय अम्ल माना गया है दोस्तों वो आपका क्या है, आरडी आर्किडोनिक अम्ल। ऑप्शन नंबर सी क्या है इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। अगला क्वेश्चन जो हमारा है वो है, निम्नलिखित में से सबसे कम मात्रा में संतृप्त वसीय अम्ल होते हैं, नारियल का तेल, सरसों का तेल, खजूर का तेल या फिर मूंगफली का तेल। यहाँ पर आपको बताना है कि जो है ऐसा कौन सा जो है आपका संतृप्त वसीय अम्ल हो जो कि आपका क्या है कम मात्रा में, जो सबसे कम मात्रा में संतृप्त वसीय अम्ल के अंतर्गत आता है। तो उसमें आपका आ जाएगा क्या आ जाएगा, सरसों का तेल है। सरसों का तेल जो होता है आपका दोस्तों क्या होता है, इसमें कम मात्रा में संतृप्त वसीय अम्ल होते हैं। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा option number B is a correct answer. Next question देखते हैं, वसा में घुलनशील विटामिन है बी कॉम्प्लेक्स या और C, B one, B two, B six, B और सी या फिर आपका ए डी ई के। तो दोस्तों हम जानते हैं दो तरह के जो होते हैं आपके विटामिन्स होते हैं। जब हमने विटामिन्स के थ्योरेटिकल पार्ट पढ़ा था तो वहाँ पर मैंने पूरा बता, बताया था आपको। उसमें क्या था, दो तरह का, एक आपका वसा में घुलनशील होता है, एक आपका जल में घुलनशील। जो जल में घुलनशील विटामिन्स होते हैं वो आपका क्या होता है, बी और सी होता है। बाकी जो आपके विटामिन्स होते हैं वो क्या होते हैं, वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं। तो हम यहाँ बी सी के ऑप्शन को हटा के देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन आएगा जो हमारा सही होगा। तो ऑप्शन अगर हम देखते हैं इसके अकॉर्डिंग तो आपका क्या है, देख लीजिए यहाँ पर आपका इसमें भी दे रखा, सी देखा तो ये आपका नहीं होगा, इसमें भी बी है, इसमें भी आपका बी सी है, तो इसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, वो सही हो जाएगा, क्योंकि इसमें जो है आपका ए डी ई दिया गया। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी जो है सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते क्या है हमारा, वसा के पाचन के लिए कौन सा एंजाइम आवश्यक है? रेनिन, लाइपेज, एमाइलेज, पेप्सिन। तो ये जब आ, अगर आपने डिस्क्रिप्शन को बहुत अच्छे से पढ़ा रखा होगा थ्योरेटिकल पार्ट्स को, तो आपको ये पता होगा इसका सही आंसर क्या होगा। वसा में जो आपका वसा के पाचन के लिए जो हम हमारा आवश्यक एंजाइम्स होता है वो आपका क्या होता है? लाइपेज होता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option number B. Next question देखते हैं। निम्न वसा एम यू एफ ए का सर्वोत्तम साधन है। सूरजमुखी का तेल, सोयाबीन का तेल, नारियल का तेल, जैतून का तेल। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है आपके कई बार आए हुए हैं, कई तरह से आपके ऑप्शन को बदल बदल के घुमा के पूछे गए हैं, लेकिन एक तरह से आपसे मैं बोल सकती हूँ ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन है। तो देखते हैं इसके ऑप्शन के अकॉर्डिंग इसका आंसर क्या सही होगा। तो देखिए दोस्तों जो आपका ऑप्शन दिया गया उसके अकॉर्डिंग आपका एम यू एफ ए का जो सर्वोत्तम साधन है आपका वो क्या हो गया आपका जैतून का तेल है। दिए हुए ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम सबसे बेस्ट ऑप्शन हटेंगे तो इसमें क्या आ जाएगा आपका जैतून का तेल। ऑप्शन नंबर डी क्या है इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, देखिए इसमें दो जैसे ऑप्शन दिए गए ऑप्शन में आपको बता देती हूँ। यहाँ जैतून के तेल के साथ साथ आपका जो मूंगफली का तेल होता है वो और सरसों का तेल होता है, ये भी जो है आपका क्या है, क्या कहते हैं सर्वोत्तम जो है एम यू एफ ए का जो है साधन माना गया। लेकिन यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए उसमें आपका क्या है जैतून का तेल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। ताप से डैश पदार्थ कोएगुलेट हो जाते हैं, कार्बोज, प्रोटीन, विटामिन, वसा। तो ताप से जो है दोस्तों आपका वसा जो है वो क्या होता है कोएगुलेट हो जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number D is the correct answer. Next question हमारा, डैश एक आवश्यक वसीय अम्ल है, आर्जिनिन, सेफेलिन, सेरेब्रोसाइड्स या फिर स्टेरॉल। तो आपका जो होगा इसमें सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? यहाँ पूछा कि एक आवश्यक वसीय अम्ल है, तो आवश्यक वसीय अम्ल मैंने आपको वहाँ पर जो इसके बारे में पैथोलॉजिकल पार्ट में बताया था दोस्तों, कौन कौन से वसीय अम्ल जो होते हैं आवश्यक होते हैं, कौन से अनावश्यक आपके वसीय अम्लों में आते हैं, यानी कि संतृप्त और असंतृप्त वसीय अम्ल की हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो आपका आवश्यक वसीय अम्ल है वो आपका हो जाएगा A arginine. Option number A क्या है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, फिर देखिए यहाँ पर वही क्वेश्चन जो अभी हमने ऊपर पढ़ा है एम यू एफ ए के बारे का, तो वहाँ पर वही आपसे स्रोत पूछा गया था, लेकिन देखिए क्वेश्चंस को मैंने कहा ना यहाँ पर थोड़ा घुमा फिरा के पूछा गया, ऑप्शन को थोड़ा चेंज कर दिया गया। मैंने वहाँ पर आपको जो बता रखा है, पहले हम क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। एम यू एफ ए का सबसे अच्छा स्रोत है सोया तेल, मूंगफली तेल, नारियल तेल और मकाई का तेल। तो जो ऑप्शन दिए गए दोस्तों उसमें मैंने आपको ऊपर बताया था कि मूंगफली का तेल और सरसों का तेल, इसके जैतून का तेल जो होते हैं क्या होते हैं आपके, वो जो है सभी हैं आपके एम यू एफ ए के क्या होते हैं अच्छे स्रोत होते हैं। तो ऑप्शन में आपका क्या दे रखा है, ऑप्शन में आपको दे रखा है मूंग क्या कहते हैं सोया तेल भी दे रखा है और मूंगफली का तेल भी दे रखा है। तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों यहाँ पर हम जो है दो ऑप्शन सही हैं, सोया तेल भी जो होता है ऑप्शन, हम बेस्ट ऑप्शन की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर आपका हो जाएगा सोया तेल एम एफ यू, जो कि आपके आयोग के अकॉर्डिंग सही आंसर माना गया, हम उस ऑप्शन को यहाँ डिस्कस कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम क्या है।
निम्नलिखित तेल एकल असंतृप्त वसा अम्ल एम यू एफ ए के अच्छे साधन है। नारियल का तेल, सरसों का तेल, जैतून का तेल, सेफ्ल सेफ्लावर का तेल। तो देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए उस ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम अपने कोड्स को मैच करेंगे। तो यहाँ पर जो है आपके क्या क्या ऑप्शन है वो देख लेते हैं। ऑप्शन के अकॉर्डिंग दोस्तों आपका जो है इसमें आपके आ जाएंगे एम यू एफ ए के अंतर्गत जो आपका आ जाएगा वो आपका सरसों का तेल आ जाएगा और जैतून का तेल आ जाएगा। ये सब क्या है आपके एकल असंतृप्त वसा अम्ल हैं। तो ऑप्शन जो है आपका कौन सा सही हो जाएगा उसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन जो है सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। भोजन जिसमें संतृप्त वसा, ट्रांस वसा, कोलेस्ट्रॉल और परिष्कृत शर्करा कम होती है वह उन्नयन रक्त यहाँ पर डैश है को नियंत्रित करने में सहायता करते हैं। शर्करा स्तर को, लिपिड स्तर को, सोडियम स्तर को या प्रोटीन स्तर को। तो दोस्तों जो भोजन में संतृप्त वसा वसा या ट्रांस वसा, कोलेस्ट्रॉल और परिष्कृत शर्करा कम होती है वैसे जो भोजन होते हैं वो आपके जो है किसको लिपिड स्तर को जो है नियंत्रित करने के लिए क्या होता है सहायक होता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका option number B is the correct answer. Next question हमारा, डैश के पर्याप्त अनुपात वाला भोजन आपके साथ ज़्यादा देर टिकता है, वसा, प्रोटीन, जल, कार्बोहाइड्रेट। तो कौन सा भोजन जो है जो दोस्तों आपके भोजन के साथ यानी कि पर्याप्त अनुपात वाला भोजन है जो आपके साथ ज़्यादा देर तक टिकता है। तो हम सभी जानते हैं कि वो कौन सा भोजन है हमारा, वो हमारा जो है वसा है जो आपके ज़्यादा देर तक टिका रहता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका option number A is a correct answer. Next question हमारा, वसा के असंतृप्त होने का स्तर का अनुमान किस तरीके से लगाया जाता है? एस एसिड वैल्यू द्वारा या सेपनिफिकेशन द्वारा, वेनेडिक्स द्वारा या आयोडीन वैल्यू द्वारा। तो वसा के असंतुलित होने का जो स्तर है उसका अनुमान हम किसके द्वारा लगाते हैं? आयोडीन वैल्यू द्वारा लगाते हैं। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपका option number D. Next question हमारा, मानव शरीर में वसा की सुपाच्यता के लिए उत्तरदायी एंजाइम है लाइपेज, एमिलेज, रेनिन और प्रोटीयस। तो जो आपके इसके अकॉर्डिंग सही आंसर वो क्या आपका एमाइलेज। मानव के शरीर में वसा के जो सुपाच्य पाचन, अभी हमने इससे पहले भी एक क्वेश्चन को इस देखा है, उसमें देखिए क्वेश्चन को ही से थोड़ा सा चेंज किया गया है, तो वहाँ पर भी यही क्वेश्चन जो है आपका पूछा गया था, तो वहाँ का आंसर जो था आपका लाइपेज था और यहाँ पर भी वही आंसर, बस क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा के पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्न में से कौन सा ओमेगा थ्री वसा अम्ल है? लिनोलिक अम्ल, लिनोनिक अम्ल और आर्किडोनिक अम्ल या फिर ओलिक अम्ल। तो यहाँ पर आपको ओमेगा वसा जो है वो कौन सा वो बताना है। तो आपका क्या है, लिनोलेइक अम्ल जो होता है आपका ओमेगा वसा वाला अम्ल होता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर होता है ये जो अम्ल होते हैं दोस्तों ऐसे जो है ये कहते हैं समान वृद्धि और त्वचा के जो स्वास्थ्य होता है उसके लिए जो है आवश्यक माना जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका option number A is a correct answer. Next question हमारा, ग्लूटन मुक्त आहार किस बीमारी के रोगियों को दिया जाता है? क्रोहन्स बीमारी या सीलियाक बीमारी, इरी इरिटेबल अंत्र बीमारी या फिर लीवर संबंधी जो बीमारियां होती है उसमें। तो जो आपका ग्लूटेन होता है, ग्लूटेन मुक्त आहार यानी कि आपका, इसे हम शॉर्ट्स में अगर बोलेंगे तो यह अगर जी एफ डी बोलते हैं। तो इसमें जो आपका होता है ये ऐसे भी रोगियों को दिया जाता है जिनको किसकी प्रॉब्लम्स होती है, आपकी सीलिएक बीमारी से सम, जो होते हैं पीड़ित व्यक्ति होते हैं उनको जो है इस तरह का भोजन दिया जाता है। सीलियक जो होती है छोटी आंत में होने वाली एक तरह की बीमारी होती है दोस्तों। इस बीमारी का प्रमुख लक्षण अगर हम जानें तो यह जो होता है कैसा, तो रोगी जो होते हैं मामूली वसा वाले खाद्य पदार्थ को भी पचा नहीं पाते हैं, इसलिए ऐसे रोगियों को जो होता है ग्लूटेन मुक्त आहार दिया जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, सीलियक बीमारी में। इसमें जो है वो किसी भी छोटे मतलब छोटी मात्रा में भी अगर हम वो उनको वसा वाला आहार दें तो उनको पचाने में उन्हें प्रॉब्लम्स होती हैं। निम्न वसा जिसे एम यू एफ ए का सर्वोत्तम साधन कहा गया है, उसके हम ऑप्शन देखते हैं। सूरजमुखी का तेल, सोयाबीन का तेल, नारियल का तेल, जैतून का तेल। तो इसका जो ऑप्शन है सही आपका वो क्या हो जाएगा, जैतून का तेल। ऑप्शन नंबर डी क्या है इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, कैरोटीन का शोषण करने के लिए भोजन में निम्न तत्वों की जरूरत होती है, वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन डी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका वसा। कैरोटीन का जो शोषण होता है वो वसा की उपस्थिति में जो होता है क्या होता है, उसके लिए वसा की उपस्थिति जो होती है आपकी कहती है जरूरी होती है। इसमें क्या होता है, जब भोजन द्वारा विटामिन ए जो कैरोटीन होता है, जिसे हम कहते हैं विटामिन ए का ही नाम जो आपका कैरोटीन होता है, उसे क्या करता है ये विटामिन ए एस्टेरॉयड के रूप में ग्रहण किया जाता है तथा इसका पाचन एवं अवशोषण पित्त रस यानी कि जिसे बिलिक जूस कहते हैं एवं वसा की उपस्थिति में ही होता है। तो या आप कह सकते हो जो दिया हुआ ऑप्शन है उसमें सबसे ज़रूरी तत्व आपका क्या हो जाएगा, वो आपका वसा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए क्या इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अनिवार्य वसायुक्त एसिड है? Palmitic acid, stearic acid, linoleic acid, oleic acid. तो आपको बताना अनिवार्य वसायुक्त एसिड जो आपके हो है वो कौन सा है। तो यहाँ पर आपका जो दिया गया ऑप्शन है उसके अकॉर्डिंग दोस्तों आपका लिनोलिक एसिड जो है क्या है आपका अनिवार्य वसायुक्त एसिड के अंतर्गत आता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका option number C is a correct answer. Next question हमारा, वसा के पाचन के लिए कौन सा एंजाइम आवश्यक है? फिर वही क्वेश्चन है, रेनिन आपका लाइपेज है, एमाइलेज है, पेप्सिन है। तो वसा के पाचन के लिए आप इसका आंसर फटाक से बताइए क्या होना चाहिए, इसका आंसर होगा आपका लाइपेज। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से किसके ऑक्सीडेशन से सर्वाधिक ऊर्जा प्रति ग्राम प्राप्त होती है? वसा, प्रोटीन, ग्लूकोज और ग्लाइकोजन्स। तो दोस्तों प्रति ऑक्सीडेशन से सर्वाधिक ऊर्जा जो हमें प्राप्त होती है वो किससे होती है? हमारी वसा से होती है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका option number A. Next question हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा पूफा का उदाहरण नहीं है? ऑलिक अम्ल, लिनोनिक अम्ल, लिनोलेनिक अम्ल या फिर एरेडोनिक अम्ल। तो जो पूफा है उसका उदाहरण जो आपका क्या नहीं है, ऑलिक अम्ल जो है उसका जो है उदाहरण नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option number A is a correct answer. Next question हमारा है, वनस्पति तेल अच्छे स्रोत होते हैं मोनो असंतृप्त वसीय अम्लों के, पॉली असंतृप्त वसीय अम्लों के, अनावश्यक वसीय अम्लों के या फिर मोनो एवं पॉली असंतृप्त वसीय अम्लों के। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? पॉली असंतृप्त वसीय अम्ल के। तो ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, ये आपका GIC में आया हुआ क्वेश्चन है दोस्तों। वसा आघुल आघुलनशील है ईथर में, पानी में, कार्बन टेट्राक्लोराइड में या फिर क्लोराइड्स में। तो वसा जो होता है दोस्तों आपका क्या है, पानी में आघुलनशील होता है। तो सही आंसर हो जाएगा आपका option number B. Next question हमारा है, वसा के इस्तेमाल के विषय में आजकल क्या धारणा है? असंतृप्त वसा का उपयोग करना चाहिए, वसा का उपयोग नहीं करना चाहिए, वस, वसा का उपयोग असंतृप्त वसा के रूप में करना चाहिए, हाई कोलेस्ट्रॉल वसा भोजन ग्रहण करना चाहिए। यहाँ पर बताना है कि वो मतलब वसा के इस्तेमाल के विषय में आजकल जो धारणा है वो आपके इसमें से कौन से दिए हुए ऑप्शन में से सही है। तो जो आजकल की धारणा के अकॉर्डिंग दोस्तों क्या सही ऑप्शन हो जाना चाहिए आपका, वसा का उपयोग असंतृप्त वसा के रूप में करना चाहिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number C is a correct answer. Next question हमारा, निम्नलिखित में से कोलेस्ट्रॉल का सर्वाधिक घनिष्ठ संबंध किससे है? दूध, फल, प्रोटीन, वसा। तो हम सभी जानते हैं जो कोलेस्ट्रॉल होता है उसका सबसे घनिष्ठ संबंध किससे है? हमारे फैट यानी कि वसा से है। ऑप्शन नंबर डी क्या है इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, लाइपेज क्रिया करता है प्रोटीन पर, शर्करा पर, खनिज लवण पर, वसा पर। देखिए अब यहाँ पर भी क्वेश्चन से आपको पता चल जाएगा इसका आंसर क्या होगा, वसा पर होता है। जो लाइपेज होता है किस पे क्रिया करता है, क्योंकि वसा के पाचन में लाइपेज एंजाइम जो है हेल्प करता है, तो लाइपेज की क्रिया किस पे होगी, आपकी वसा पे होगी। ऑप्शन नंबर डी क्या होगा इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, वसा तथा तेल अधिक देर तक गर्म करने से एक हानिकारक पदार्थ बनाता है। ऑप्शन देखते हैं क्या है इसका, कोलेस्ट्रॉल, एक्रोलिन, लिनोलिक अम्ल, इनमें से कोई नहीं। तो वसा या तेल को अधिक देर तक अगर दोस्तों हम गर्म करते हैं तो आपका जो है एक हानिकारक पदार्थ बनता है जिसे हम क्या कहते हैं, एक्रोलिन बोलते हैं, एक्रोलिन बोलते हैं। और इस कभी कभी इसका नाम आपको प्रोपेनल टू के नाम से भी आ जाता है, तो इस इस नाम को भी आप लोग याद रखिएगा। एक्रोलिन या प्रोपेनल टू लिख के आता तो आपका दोनों ही जो है ऑप्शंस क्या होंगे, मतलब सही होंगे, क्योंकि ये जो है एक ही जो चीज़ें आपकी कहलाती है, इनको इन दोनों नामों से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा हो जाएगा, वसा को पचाने के लिए आवश्यक एंजाइम लाइपेज पाया जाता है लार में, आमाशय रस में, अग्नाशय रस में, आंत्र में। तो वसा को पचाने के लिए जो आवश्यक आपका एंजाइम्स है वो कहाँ पाया जाता है? वो आपका पाया जाता है लाइपो, सॉरी एक, एक मिनट, ये हो जाएगा आपका अग्नाशय। अग्नाशय, अग्नाशय जो होता है दोस्तों, अग्नाशय शरीर के दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। जो पहली ग्रंथि होती है वो क्या आपका माना जाता है? यकृत माना जाता है। और इसी से जो है अग्नाशय रस जो है, क्लोम रस जिसे हम कहते हैं, स्रावित होता है। और अग्नाशय रस जो होता है स्वच्छ क्षारीय द्रव होता है, जिसमें मुख्यतः तीन प्रकार के एंजाइम्स पाए जाते हैं। एमाइलेज पाया जाता है, माल्टेज, कार्बोहाइड्रेट्स और जो है ट्रिप्सिन। जो, जो माल्टेज होता है वो कार्बोहाइड्रेट के पाचन के लिए, और ट्रिप्सिन जो होता है प्रोटीन को और लाइपेज को जो है वसा पचाते हैं। तो इसका जो सही आपको कुछ क्वेश्चन बताया गया, मतलब पूछा गया है, उसमें आपसे पूछा क्या गया, उसमें पूछा गया है आपसे वसा को पचाने के लिए आवश्यक एंजाइम लाइपेज पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? वो आपके अग्नाशय रस में पाया जाता है, जो कि आपके अग्नाशय से स्रावित होता है। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number D, C is a correct answer. Next question हमारा है, वसा में घुलित विटामिन है vitamin E, vitamin A, vitamin B, A तथा ई दोनों। अब यहाँ पर आपको बताना, अभी मैंने ऊपर आपको बताया वसा में कौन कौन से विटामिन घुलनशील होते हैं और आपके जल में कौन कौन से घुलनशील होते हैं। तो वसा में घुलनशील आपके कौन से हो जाएंगे, यहाँ पर आप उसको देख के आंसर को करेक्ट आंसर बताएंगे। तो इसका सही आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों, वसा में जो आपका घुलनशील विटामिन है वो आपका क्या हो जाएगा, ए और ई दोनों होगा। यानी कि इसका सही आंसर क्या है आपका option number D is the correct answer. एक मिनट जरा इसके ऊपर के क्वेश्चंस को हम एक बार फिर से देख लेते हैं। वसा को पचाने के लिए आवश्यक एंजाइम लाइपेज पाया जाता है अग्नाशय रस में। जी हाँ सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आप बढ़ते हैं हम अपने। हाँ थर्टी सेवन क्वेश्चन जो नंबर है हमारा वो है, एक मोटे व्यक्ति को खाने में कम प्रयोग करना चाहिए वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन या फिर विटामिन्स। तो हम सभी जानते हैं जो एक मोटे व्यक्ति होते हैं उन्हें उनके आहार में किस चीज़ की मात्रा को कम कर देना चाहिए, वसा की मात्रा को। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका option number A is a correct answer. Next question हमारा, सर्वाधिक ऊर्जा की कैलोरी उत्पन्न होती है शुद्ध घी से, रिफाइंड से, मूंगफली के तेल से, सरसों के तेल से। तो आप यहाँ बताएंगे जो आपका सर्वाधिक ऊर्जा की कैलोरी है वो किससे उत्पन्न होती है, आपके घी से उत्पन्न होती है, यानी कि शुद्ध घी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number A is a correct answer. Next question हमारा है, वसा के पाचन क्रिया करने वाले एंजाइम्स को कहते हैं एमियालोटिक एंजाइम्स या फिर प्रोटोलाइटिक एंजाइम्स, लाइपोलिटिक्स एंजाइम्स या एमाइलेज एंजाइम्स। तो जो आपका वसा के पाचन क्रिया करने वाले एंजाइम्स होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम लाइपोलिटिक्स एंजाइम्स कहते हैं। वसा के जो अणु होते हैं दोस्तों वो क्या क्या होते हैं, ग्लिसरॉल और तथा वसीय अम्ल के संयोग से बने होते हैं। तो वसा अम्ल दो प्रकार के होते हैं, हमने पहले भी बताया था आपका संतृप्त और असंतृप्त वसा अम्ल। तो यहाँ पर सिर्फ आपको इतना बताना था वसा के पाचन की जो क्रिया होती है उसके लिए जो एंजाइम्स होते हैं उसे हम क्या कहते हैं, तो उसको हम लाइपोलिटिक्स एंजाइम्स कहते हैं। तो उसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका option number C is a correct. Next question हमारा है, पित्त आवश्यक होते हैं प्रोटीन पाचन के लिए, कार्बोहाइड्रेट पाचन के लिए, वसा के पाचन के लिए, उपयुक्त में से सभी। तो जो आपका पित्त है वो दोस्तों किसके पाचन के लिए आवश्यक होता है, वसा के पाचन के लिए आवश्यक होता है, जो कि आपका हल्का क्या होता है, क्षारीय होता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, option number C is a correct answer. Next question हमारा, वसा की कमी से निम्न रोग हो, हो जाते हैं, डायबिटीज़, फाइनोडर्मा, मोटापा, क्वेस्कर्स। तो वसा की कमी से हम सभी जानते हैं कि कौन सा रोग हो जाता है, फाइनोडर्मा हो जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका option number B is a correct. Next question हमारा है, शरीर को सबसे अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है, कार्बोहाइड्रेट, वसा, खनिज लवण और प्रोटीन। शरीर को सबसे अधिक ऊर्जा किससे प्राप्त होती है दोस्तों, हम सभी जानते हैं जो आपका कार्बोहाइड्रेट होता है, प्रोटीन होता है, उसको उसके अगर हम एक ग्राम लेते हैं तो उससे हमें चार जो है किलो कैलोरी प्राप्त होती है। लेकिन वसा जो होती है उसके अगर एक ग्राम को हम यूज़ करते हैं तो उससे हमें क्या होता है, नौ किलो कैलोरी जो है ऊर्जा प्राप्त होती है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका option number B is a correct answer. Thank you.